अमेरिका नया विमान बनाने जा रहा है। यह विमान परमाणु युद्ध के समय आसमान में कमांड और कंट्रोल aircraft के तौर पर काम करेगा। साथ ही अमेरिकी राष्ट्रपति की सुरक्षा करेगा। इस विमान को अमेरिका ने नाम दिया है doomsday aircraft. परमाणु युद्ध के दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति अपने देश की निगरानी कर सकें, सुरक्षित रहते हुए अपनी सेनाओं को निर्देश दे सके, इसलिए यह विमान बनवाया जा रहा है। इस विमान को बनाने का जिम्मा सिएरा नेवादा कॉप को दिया गया है। इसके लिए तेरह बिलियन डॉलर्स यानी एक लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा की डील हुई है। विमान का ऑफिशियल नाम है सर्वाइवेबल एयरबॉर्न ऑपरेशंस सेंटर सोक है। इस विमान का संचालन अमेरिकी वायुसेना यूएसएएफ करेगी। इस विमान को सिएरा नेवादा कंपनी अपने कोलोराडो, नेवादा और ओहायो सेंटर्स पर बनाएगी। इस विमान को बनाने की डेडलाइन 2036 है। यह एक कॉमर्शियल डेरिवेटिव जेट होगा, जिसे बेहद मजबूत और मॉडिफाई करके बनाया जाएगा। इस विमान में राष्ट्रीय स्तर के सिक्योरिटी वेपन सिस्टम लगे होंगे। परमाणु हथियारों का कंट्रोल और कमांड सेंटर होगा, यानी अमेरिकी राष्ट्रपति आसमान से ही अपने देश के परमाणु हथियारों को किसी भी दुश्मन देश पर दाग सकेंगे। सोक को इसलिए बनाया जा रहा है ताकि पुराना E four B Nightwatch aircraft को रिप्लेस किया जा सके। नाइटवॉच aircraft बोइंग सात सौ सैंतालीस जेट को मॉडिफाई करके बनाया गया है। इन्हें 1970 में शामिल किया गया था। ये विमान 2030 तक रिटायर हो जाएंगे, क्योंकि अब इसका मेंटेनेंस मुश्किल हो रहा है। इसके पार्ट्स कम मिलते हैं। इस समय अमेरिकी वायुसेना चार doomsdayplane संचालित कर रही है। इसमें से एक को हमेशा परमाणु युद्ध के हिसाब से तैयार रखा जाता है। नाइटवॉच aircraft में एडवांस कम्युनिकेशन गियर है। आसमान में ही रिफ्यूल हो जाता है। इस पर परमाणु हमले का भी असर नहीं होता, न ही किसी तरह के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हमले का। रूस के पास भी चार doomsdayplane हैं। रूस इसके लिए इल्यूशन एल एटी जेट का इस्तेमाल करता है। रूस के ये विमान उन्नीस सौ पिचासी से आसमान में उड़ान भर रहे हैं। ये विमान रूसी परमाणु पनडुब्बियों के साथ सीधे संपर्क में रहते हैं। उनकी मिसाइलों को दागने की क्षमता भी रखते हैं।